तो दोस्तों, क्या आप लोग अपने मोबाइल का वाईफाई का पासवर्ड जानना चाहते हैं? आप लोग को नहीं पता है कि कैसे आप लोग अपने फ़ोन में कनेक्टेड वाईफाई का पासवर्ड निकाल सकें। तो इस वीडियो में आप लोग को यही बताऊंगा। इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा how to find wifi password connected wifi का, ठीक है, जो पहले से ही कनेक्ट हो। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर स्क्रीन पर देखिए, स्क्रीन रिकॉर्डिंग में आपको स्टेप बाय स्टेप समझाता हूँ। सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर आपको सबसे पहले आपको यहाँ पर ये जो है ना गूगल क्रोम ब्राउज़र जो है इसको ओपन कर लेना है अपने फ़ोन में। तो मैं यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ, आप लोग भी अपने फ़ोन में ओपन कर लीजिए। और उसके बाद से यहाँ पर आपको टाइप करना होगा, जो मैं कोड टाइप कर रहा हूँ वही सेम कोड आपको भी अपने फ़ोन में टाइप करना है। तो यहाँ पर आपको टाइप करना है अपने ब्राउज़र में one nine two dot one six eight dot शून्य डॉट वन। ये कोड आपको अपने गूगल क्रोम के ब्राउज़र में टाइप कर देना है। आप लोग दोबारा से इसको लिख लीजिए, one nine two point one six eight point zero point one, ठीक है। इसको लिखकर आपको सिंपली इस पर जो है क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आएगा, the connection is not secure वगैरह। आपको यहाँ पर कंटिन्यू नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर नीचे की साइड में कंटिन्यू, ठीक है। इस कंटिन्यू टू साइट पर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा, टीपी लिंक का यहाँ पर जो है पेज खुल जाएगा और इस तरीके से यहाँ पर पासवर्ड बोल रहा लिखने के लिए। तो टीपी लिंक का जो वाईफाई का जो डिफ़ॉल्ट पासवर्ड होता है वो होता है एडमिन। तो आपको इस बॉक्स में ये जो यहाँ पर बॉक्स दिखाई दे रहा है ना, यहाँ पे ब्लिंक हो रहा है कर्जर, इसमें आपको लिखना है एडमिन। सिंपली आपको यहाँ पर टाइप करना है एडमिन, ओके। जैसे ही आप यहाँ पर टाइप करते हैं एडमिन, तो यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर लॉगिन का बटन दिया है। आपको यहाँ पर सिंपली लॉगिन वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर देखिए एक पेज ओपन हो जाएगा। ये उस वाईफाई का पूरा पूरा डिटेल ओपन हो जाता है जो आपके फ़ोन में पहले से कनेक्टेड है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर देखिए एक बेसिक सा आइकॉन आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर बेसिक्स का, आपको इस पर सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर यहाँ पर इंटरनेट का ऑप्शन ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आईपी एड्रेस वगैरह यहाँ पर दिखाई देगा। और यहाँ पर इस साइड में आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर एड इंटरनेट वायरलेस का ऑप्शन दिखाई देता है दूसरे साइड में। यहाँ पे यानी कि इस साइड में आप देखेंगे तो आपको network map, internet wireless, parental control वगैरह यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आपको यहाँ पर वायरलेस जो दिया हुआ है उस पर आपको क्लिक कर लेना है। सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे आपको पहले से यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर दिया गया है नेटवर्क नेम दिया गया है और यहाँ पर दिया गया है पासवर्ड। दोस्तों ये जो आपको दिया गया है ना यहाँ पर, ये आपके वाईफाई का यूज़र नेम और पासवर्ड दिया गया है। ये आपके फ़ोन में कनेक्टेड वाईफाई का पासवर्ड है, ध्यान दीजिएगा। ये आपके फ़ोन में पहले से जो वाईफाई कनेक्टेड है उसका पासवर्ड है। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग भी अपने फ़ोन में, अपने एंड्रॉयड फ़ोन में पहले से कनेक्टेड वाईफाई का पासवर्ड निकाल सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही आसान स्टेप है। उम्मीद करता हूँ आप लोग को समझ में आ गया होगा। इस तरह के वीडियो के लिए ramji Technical चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं Ram k Prajapati मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में।